खुरत दिजो और निदे कर दो आइन। अमारा जो टॉपिक है थो इकनोमिक जोग्राफ़ी का वो है वर्लड अग्रिकल्चर टाइप्स ठीक है और अग्रिकल्चर टाइप्स ते यह जो टॉपिक है लिसमें हम फिर से वही अपनी श्रॉट्टेजी अपनाएंगे हम पहले इसके रिलेटेट सारे टॉपिक एंसी आर्टीस के कबर कर देंगे और फिर ये टॉपिक कबर कर देंगे उससे क्या होता है कि आपकी गराउंड प्रिपेर हो जाती है तो अगरिकल्चर, लेंड यूज एंड प्राइमरी अक्टिविटीज ये तीन कम्बाइन टॉपिक ही चलेंगे आज ठीक है ये सारे टांप्स आपको पढ़ने में आएंगे जब आप एकनोमिक जोग्रफी से वो चैप्टर पढ़ेंगे इक coronavirus french अप्रिम्स आव थे अच्पपल्च कहीं है फोजलिग अफोज अपच अछप्ण भाइमरी अक्टिविटी ना तो येivatे में अप्राईम्स आपकाई है कictionँ है तबस्तोन आंप्स अफोगर इन बाजेक है Agri-culture is basically a combination of two words agar and agri और इन दो एक वर्णा बेन लेटन लेटने मेने क्या है विदि आ इन दो वर्णा बमीकल है कि आपको क्रक्स कुगानी एन करें कि यह Amaug ri कल्चर कि कही पाउट में आ गे कार्ट रेगाए जैसे क्ये पें रेिएंटेड है यह सिल्ख का दिए जैसे विपिय मतलब पिख। जैसे विपिकंचर है विपकथ्सित प्रमी ग्रेप्स जिसप्रेट ग्रेवस कोछा मारा हिसे लर्येट कि विपकरी खाल stoked मैंने ही हौद हीं मैंने हुर्टी ग्रेवसित खालatsächlich प्रम्रेट वकरीप्सित इस तरह के different different आपके cultures है, यॉप करते है, मतलब की cultivation, ठीक है? अगर हम बात करें तो यह पार्थ है primary activity का, क्या होती है primary activity? क्यों भी human efforts, जिससे income generate होती है, उसे हम economic activity कहते है, और economic activity को further divide किया गया है, किस चीज में? Teen activities, that is very good, that is primary activity, secondary, tertiary and quaternary, there are four type of activities, एक quaternary भी आज़ा, यह वो आने वाले समय में आप पढ़ लोगे अब concept यहां पर यह आता है, कि अगर हम बात करते है primary activity की, तो यह होता क्या है, पेसी के लिए, टीनो activities को अगर मैं आपको simple way में समझाना चाहूँ primary, secondary and tertiary, समझे, primary activity का मतलब यह है, कि आप directly nature से कुछ extracts और कुछ produce कर रहे हैं, आप nature से directly कुछ extract और कुछ produce कर रहे हैं, that is primary activity, ठीक है? you are extracting or you are producing from the natural resources provided by the nature, that is primary activity, done? जो भी आपने nature से extract किया या produce किया, जब आप उसको process करेंगे, that is secondary activity, नेचर से चीजें चीजें extract करने में और produce करने में, फिर फर्दर उन्हें प्रोसेस करने में, आपको बहुत बड़े पहमाने पर एक support system चाहिए, in the form of transport, in the form of managerial skills, in the form of banking services, in the form of money, in the form of medical services, that support system in the form of different services is called service sector, that is tertiary sector. So basically primary sector is called agriculture and allied sector, secondary sector is called manufacturing sector and tertiary sector is called service sector. तो देरा 3 sector, अब हम बात करते हैं primary sector की, तो primary activity की बात करें, तो primary activity में क्या आजाता है? कपड़ा होने उन्हें, प्राइमरी activity में क्या आजाता है? सबसे पहले की अगर हम बात करें, स्कार्टिंग की बात करें, सबसे पहले का human क्या करता था? That is hunting and gathering. The very first thing is hunting and gathering. Hunting and gathering. वैसे अगर आप धहान से देखें, तो gathering was the first thing. gathering पहले होता है. क्योंकि बात में जब stone से weapon बनाने सीखें, तभी hunting स्टार्ट होगी. उसके पहले gathering होता था. मतलब, आप हैरान हो जाएंगे, क्या जब गर आप forest में जाते हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो एडिबल नहीं है, आप उन्हें नहीं नहीं खा सकते हैं. उस टाइम, आज आप वही खाते हैं जो आपको बदा दिया गया है, पहले से. जिन्होंने फर्स टाइम इन चीज़ों के बारे में इंडिफाई किया होगा, इसमें भी बहुत स्किल्स लगते थे हि जिसने जंगल में घूम घूम के चीज़ों को ट्राइ करकरके, यह आइडिफाई किया कि यह एडिबल है और इडिबल नहीं है. इनको हम कहते हैं wild species जो खुद होती है फिर आगे आने मले समय में यही आदिमाना जब किसी एरिया में जाके settle हुआ उसने इसी wild species को जब वहाँ पर एक settled atmosphere में अपने according manipulate करके cultivate करना शुरू किया तो उसको हम कहते हैं crops तो हर crop की wild species जंगलों में है जिससे हम जीन पूल कहते हैं जीन बेंगलों में जिससे समभालना बहुत ज़रूरी है अगर जंगल कतम तो हमारी फसले भी केतों से खतम हो जाएंगी you cannot expect जिससे हम फसले केतों में बिना जंगलों के है बास समय में तो बहुत बड़े पहमाने पर ये लोग जिससे हम कहते हैं कंदमूल खाना मनें रूट्स खाना प्रूट्स खाना बत्ते खाना स्टेम्स कई चीजों के स्टेम्स भी खाया जाते हैं बार्क भी खाया जाते हैं कई सारी चीजों के इन सब चीजों खाने हों काम करते हैं आने वाले समय में फिर इनको स्टोंस से वैपन बनाने का आठ पता चला और इन्होंने बहुत सारे तरह के स्टोंस से वैपन बना करके फिर शिकार करना शुरू किया और हंटिंग करने शुरू की तो हंटिंग के थू भी ये अपना बहुत बड़े पैमाने पर जीवनियापन कर दी गई है इस वाजा से आज जो प्रिमिटिव हंटर कम्यूनिटीस थी जो हंटिंग के थूप नी लाइफ बिदाती थी आज उनके पास वो स्कोप नहीं है कि मुझे यह चीज कर सके लेकिन अल्टीमेट आसपक्ट है कि जब हीमन सिमिलाइजेशन पूरी तरह से टिकी ही ह फिर इनिमल एक्सटिंट कि नहीं हुए आज इतने बड़े पहमाने पर एनिमल एक्सटिंट हो गए एंडेंजर थी जब कि आज की दिए में जो है वो एनिमल पर डिपेंड़ ही नहीं मतलब फूरी तना से उन्टिंग पर नहीं डिपेंड़न थी तब कि जो कम्यूनिटी इतने स्टेल्थ इतने स्पैसेफिक और इतने जबर्दस नहीं होते थे कि वह इतनी फ्रिक्वेंटली शिकार कर पा है आज की निट में आपके पास स्टेंगन है या आपके पास गन है आप विदिन अ मिनट आप थाउजंड आफ एनिमल को खतम कर सकते हो आरो प्लें से या बड़ी के निमेजिक तो बहुत बड़ा रीजन एक्स्टिंक्शन का ये बॉस भी है उस जमाने पर आपको केवल शिकार के लिए चाहिए होता था जानवर शिकार करने के वैपन भी आपके पास नॉर्मल थे सुबह निकलते थे रहाम तक एक जानवर शिकार करके सारे लात अारण के बीच में कि कौन किस से जादा शिकार करके लाता है तो कोई 10 शेर मार के आता था जनी कितने शेर मार के आता था शेर ही खतम कर दी जूँ लेकिन अगर आज आप से पूछे कि हंटिंग की जाती है येस हंटिंग आज भी की जाती है जो प्रिमिटिव ट्राइबल वहां पर उनका जो एरिया है जो restricted है बाकी लोंग गरिये उन्हें वहां पर अनुमति है अपनी इच्छा के अनुसार शिकार करने की अपनी उपजीव कपर परफस आपनी livelihood के परफस है लेकिन ये जो शिकार होते हैं ये इस लेवल पर होते हैं कि इनको आप marketable commodity नहीं बना पाते हैं आप इसको वेज नहीं बाते हैं आप इससे सिरफ अपना गुजारा ही कर पाते हैं बड़ी मुश्किल से तो इस वज़ा से गवर्मेंट्स इन चीज़ों को अलाव करती हैं दूसरा आज भी काफी बड़े पहमाने पर गैधरिंग का काम होता है आज टेंडू लीव्स गैधर किया जाते हैं महुआ के फल गैधर किया जाते हैं आज आप देखेंगे तो बहुत सारी मेडिसिनल हर्फ जो है उनको गैधर किया जाता है जंगलों से तो आज भी ये लोग बहुत बड़े पहमाने पर चीज़ों को गैधर करते हैं अपने लायक तरफ के अपना गुजारा करके बाकी को मार्केटेवल कमडिटी के तौर पर सेल करते हैं तो हंटिंग और गैधरिंग is a part of primary activity because you are extracting natural resources without doing anything आप कुछ नहीं लगा रहे हैं आप सिरफ एक्स्रेक्ट कर रहे हैं चीज़ों को आज भी अगर आप जाएंगे नौर्ट इस्टन इंडिया में आपको बहुत बड़े मेगाले में जाएं आपको बहुत बड़े पहमाने पर और आप नजर आ जाएंगी संत्रे अप्रिकॉट इस तरह की चीज़ें गैधर करती हुए आज भी यह कंस्रेक्ट चलता है चीज़ों को गैधर किया जाता है और बेचा जाता है अगर अगर तभी हमाचल कहें हो तो आप एक चीज तिहां से देखें कि मार्च अपरेल मही के महीने में आप हमाचल जाएंगे तो हमाचल की सड़कों किनारे किनारे आम लगे रहते है अपियां तो वह अपियां वहां से तो आज भी गैधरिंग का काम चल रहा है लेकिन अब धीरे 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 फेन ही शोकता चला जा रहा है क्योंकि बहुत बड़े पैमाने पर फॉरेस्ट इरिस्टिड कर दिये गए हैं बहुत हाई लेवल पर फॉरेस्ट अधरवाइस प्राइबिडाइजेशन कर दिया गया है सड़क के किनारे जो भी चीजे हैं वह कम्यूनिटी लेंड डिकलेर करके जो भी फॉरेस्ट्री वहां पर की गई हूँ कम्यूनिटी के नाम पर है तो कम्यूनिटी अलाव नहीं करती किसी को वहां से कुछ चुछ हम बात करें है कि पेस्टॉरलिस्म पेस्टॉरलिस्म में पैस्टॉर आ जाएंगे एंड नॉमेडिक हर्डर्स पैस्टॉरलिस्म के बारे में सब्सक्राइब लिए कोई भी रिजन अगर आम लॉजिकली सोचें कोई भी वह रिजन जहां पर सॉइल एंग्रिकल्चर के लाइक नहीं तहली कंडिशन कि सॉइल वहां पर ऐसी रही है कि आप एंग्रिकल्चर किया जाए दूसरा रेंफॉल बननेट नहीं रेंफॉल भी परियाफ्क्मातरा में है तीसरा grasslands बहुत extensive available है तो ऐसे में आप क्या करते हैं naturally आप जानवर पालते हैं ठीक है दो तरह के जानवर पाले जाते हैं जो women जानवर पाले जाएंगे for the purpose of milk that is milch animal m-i-l-c-h milch animal और जो male जानवर पाले जाएंगे for the purpose of transportation that is brought animal तो दो तरह के animal पाले जाएंगे milch animal and draught animals male and draught male male milk female ase होता है न बहुता है न नंदी पाल खाल चलने के लिए वो draught animal है और जोर के लिए जो milch animal है ठीक है yes so concept is कि grass net अगर हम बात करें desert areas की तो यह सारा के सारा जो सारा बैंट है और सारा जो जो सारा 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 बैंट यहां से सहारा बेंट से स्टार्ट करें। आप इधा यह हो पहलों कि यहां तड़ नभी करों नियुआ जाएंगे, चैना कर दख शुपर इस प्रयंट थे से आए शलाख यह भाह crush Candra शाहरा इध बेंट ? यहां पर सौइल उस लेवल पर अगरिकल्चर के लिए कामयाब नहीं होती यहां पर रेंपाल उतना नहीं होती यहां पर ग्रास्लेंड बहुत ही एक्स्टेंसिव होते हैं जिसकी वज़ा से इनके लिए काफी इजी हो जाता है एनिमल को रियर करना और क्योंकि ग्रास्लेंड अवेल उसी को खाएंगे तो यहां पर आपको पैस्टॉरलिजम मिलता है ठीक है तो इसके इलावा इन पैस्ट कि अवेलिबिलीटी में एक जगा से दूसरी जगागा वोंती हैं उसकेट को कहते हैं यह ट्रांस-मिमाइन्स करती रहती है तो यह तो मैंने आपको बतावी ए ऐरिया से चिन आरिया सेंग्डेंगे बुलनिंग कोई भी वह मांटें आपको ग्रास्स मिलती है जैसे इंडिय का मौंटेन एरिया हिमालया हिमालया में बात करेंगे जंगु कश्मीर हिमाद्चन परदेश उत्राखंड की यहां पर आपको पही तरह कि इस तरह के नॉमैडिक हर्डर्स पैस्टॉरलिस्ट कमुनिटी में जाएंगी जिनको आप कह सकते हैं बक्करवाल है जिनमें बोटिया ट्राइब आजाती है बहुत पेमस जिनमें कद्धी ट्राइब आजाती है बहुत पेमस तो यह जो ट्राइब होती है यह उपर से नीचे नीचे से उपर मूब करती रहती है जैसे ही सर्दियों के मौसम में पहाडों के उपर ही इस्सों में बरफ जमने लग जाती है पानी क फिर से observe होने लग जाते हैं, तो ये नीचे से ओपर मूब कर जाते हैं, तो ये winters में southward मूब करते हैं, और summers में southward से northward मूब कर जाते हैं, इसी तरह से latitude का आसपेक्ट बताया, इसी तरह से latitudinal aspect भी है, जैसे ही winters बहुत harsh होती हैं, ये रशिया के northern हिस्से से southern हिस्से की तरफ migrate करते हैं, जैसे ही summers आने शुरू हो जाती है, ये रशिया के southern हिस्से से northern हिस्से की तरफ मूब कर जाती है, तो इस तरह से ये सारा साल मूबाइल रहती हैं, और कम से कम दो movements करते हैं, एक forward और एक backward, ये ही reason है, कि शुरुआत से ही इन्होंने बहुत important passages प्रोवाइट करे हु देखें, गुजर कम्यूनिटी, तो गुजर कम्यूनिटी जो है, वो बहुत बड़े पहमाने पर कैटल्स रियर करते हैं, और वो एक जगा से दूसरी जगा मूग किया करते थे, तो गुजरों के साथ लोग अपना सामान भी इधर से उधर भेज दिया करते थे, तो कारवा इसी तरह से इनको सामान ले जाने और लाने का भी जरिया माना जाता रहा है शरू दिन से ही, इसी तरह से ले Clerk of Dadla Learning आणिछ पुछे जो पिक साने का जो हैं। आणिदम कर्या हैं वह बोती पहता है। क्वाच के लिए पास भी जाने हैं। रहते हैं। केमल होते हैं, गोट होती हैं, शीप होती हैं। अगर आप नर्दन हमेस्फेर में कैरिडा की बात करें। तो उसमें अगर आपको एस्कीमो कम्मुनिटी मिलेगी तो रेंडियर पालते हैं तो अर्टिमेटली जिस जिस रिजन में आप बिलॉंग करते हैं उस उस रिजन के एरिया के आप जो भी स्पेसिफिक एनिमल्स हैं जो उस कंडिशन में सर्वाइब कर सकते हैं उसको आप पालते हैं तो अगर आप भारत की बात करेंगे तो भारत के डैजर्ट एरिया में आपको पैस्टोरलिस्ट और जो कम्मुनिटी मिलेगी उनके पास नॉर्मली कैमल होंगे और गोड्स होंगी बकरियां अगर आप हिमालय की बात करेंगे तो उनके पास आपको शीप्स मिलेंगी उनके पास बोट्स भी मिलेंगी और उनके पास आपको याक मिलेंगे तो इस तरह से अलग-अलग एरिया में अलग-अलग जानवर आपको मिलते हैं इनसे ये बहुत सारी चीज़ों लेते हैं जैसे बुल लेते हैं इनके हेर लेते हैं, स्किल लेते हैं, इनके हाइड लेते हैं, इनके हॉर्म्स लेते हैं, इनके टुथ लेते हैं तो ये सारी ही ये उंगस करते हैं और आज की डेड में किसी ना किसी लेवल पर ये आप marketable हो चुके हैifall और इन सारी चीज़ों को ये market लेवल पर supply करते हैं बहुत बड़े पहुंआने पर बहुत से पैस्टेरलिस्ट और अगर आप देखेंगे तो गुज्जरों को आप नोटिस करेंगे, गुज्जरों ने बहुत बड़े पहमाने पर जमीने खरीड ली हैं, जगाहे ले ली हैं, और आप वहां से वह मूव नहीं करते हैं, और वहीं नियर्पाइ एरिया में कहतीवाड़ी करते रहते हैं, अगरि बाउंटरी बहुत स्टॉंग हो गई हैं, पहले एक जगा से दूसरी जगा मूव करना बड़ा एजी था, आज तो कंट्री इतनी हाइली डिमार्केटेड हैं, एक कंट्री से दूसरी कंट्री में अगर मचवारे गलती से इंडिया के पानी में आ जाते हैं, तो इंडिया प स्मगलर करा दे के फगड़ लेंगे, पहले ऐसा नहीं होता था, पहले क्या थे कि कंट्री के जो बॉर्डर थे इतने स्ट्रिक्ट इंड लोगों के लिए नहीं थे, लिकिन जैसे आने वाले समय में स्मगलिंग, टैररिज्म ये सारी चीज़े स्ट्रेंद होने लगी, उसक इसकी वज़ा से इनोड़ी ये प्रोफेशन छोड़ करके ये जो इनका कल्चरल प्रोफेशन था, अब इनोने एक सैटर्ल लाइफ विदाने शुरू कर दी, बहुत सारे पैस्टॉरल और हर्डर जो हम लेबर बन चुके हैं, एज लेबर वर्क करते हैं, और अपने अपको तो आजाता है एक्रिकल्चर, अब एक्रिकल्चर में बहुत कुछ आएगा, एक्रिकल्चर दो तरंगा होता है, सबसे पहले अगर आप देखें जो सब्सिस्टेंस होता है, सब्सिस्टेंस और सब्सिस्टेंस होता है, सब्सिस्टेंस और सब्सिस्टेंस होता है, सब्सिस् अगर हम बात करें तो यह प्रिमिटिव प्राक्टिसेज फॉलो करता है। जैसे आज की डेट में वर्ड लेवल पर जिस भी किसी कॉंटिनेंट में ट्राइबल कमिनिटी जो खास तरह का एक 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 अगरिकल्चर सिस्टम अपनाती हैं। उन्हें प्रिमिटिव सबसिस्टेंस अगरिकल्चर कहा जाता है। जैसे महारत की जूम थेती है। जिसमें क्या होता है कि एक ट्राइबल कमिलिटी हैं। वह एक एरिया के फॉरिस्ट को कट करते हैं। उनके सीट्स और एशेज को जमीन में गल जाते हैं। उनके मिकसब होने का टाइम देते हैं। मेरे दीरे सॉयल पर्टाइल हो जाती है। 3-5 साल तर इस तरह से वहां पर फार्मिंग करते हैं अल्टिमेटली उस लेंड की फर्टिलिटी लूज हो जाती है क्योंकि ये लोग किसी तरह का कोई आर्टिफिशल केमिकल फर्टिलाइजर नहीं डालते हैं और जब 3-5 साल में उस एरिया की फर्टिलिटी कतम हो जाती है ये एक नया पार्सल अफ लेंड ढूलते हैं वहां पर फिर से फॉरेस्ट करते हैं और 10-15 साल के बाद वापिस उस लेंड में आ जाते हैं जिस लेंड से गए होते हैं बहुत होता है कि यह बहुत अगश्या एरिया होना चाहिए जहां पर इस वह अला है यह यजAR अगई हमों होता है तो स्दीजर थाक्राइज नहीं होता है अगर हम अग़िस टॉमोपन करने का प्रजह तो इसी तो इस तो इसपो omnipot जाना जाता है जैसे Central America और Mexico एरिया में से MILPA कहा जाता है जिससारे नाम आपको याद कर दें इंडिया में ही इसके कई से नाम हैं आपको इंडिया के भी वह सारे नाम याद रखने हैं यह आपकी लिट हप लिस्ट बना के नाम याद करोगा यह यहां पर इसे लाचा एटेफे लागा पर इंडिया की तो इंडिया का ईलाका तो इस यहां पर इसे लडांग काई जाता है लागा, चाहे लाधाएं मिला जाता है अगर हम करें, तो इंडिया की तो इंडिया के नौर्thm प्रिश में से जूम आजाता है अब इंडिया में इसके अलग अजनम है इसे ऐंडिया में भी नाम है ईसे इपोर भी शनाता है अजया नत्यों कर एप भी जाता हु वह नहीं आपको बता दिया, मिलपा आजाता है, रोका आजाता है, लदाल का आजाता है, जूम का आजाता है, यह इसके में में कुछ नेम है, ठीक है जिक? प्रिश्टीस है, slash and burn, काटो और जला दू, जिसको हम कहते है, shifting agriculture, shifting cultivation, shifting cultivation के हर country के लग लग नाम है, यह primitive subsistence agriculture practice है, इसके जहत, बहुत बड़े पैमाने पर आज इनके प्राइबल कम्यूटी अपना रोजी रोटी चलाती चली आई है, अपना गुजारा करते आए हैं, but the ultimate aspect is, कि आज की जिट में forest related laws बहुत ज्यादा restricted हो चुके हैं, आज government के द्वारा बहुत बड़े पैमाने पर forest reserve कर दिये गए हैं, mostly European countries और American countries में forest privatized कर दिये गए हैं, जिसकी वज़े से tribal communities को अब वो access नहीं रहा, forest पे जो पहले हुआ करता था, इसका एक reason यह दिये जाता है, कि इससे deforestation होता है, और forest बरबाद होते हैं, को ultimate aspect इसकी इसकी रोपना कराएगा, क्योंकि यह eco friendly practice नहीं है, जो tribal community के लोग है, वो यह कहते हैं, कि हमें पता है, कि forest को regrowth होने में कितना time लगता है, 10-15 साल में forest regrowth हो जाता है, और in fact जो नहीं growth होती है, forest की ज्यादा अच्छी होती है, पिछले growth से, जो पिछले पेड़ होते हैं, पुराने हो चुके हैं, नया पेड़ जो है, वो ज्यादा carbon dioxide कंदियों करेगा, हम उस इस आप से पेड़ काटते हैं, जंगल काटते हैं, यह तो आपके द्वारा की जा रही, mining practices है, roadways, practices, railways, bridge, damp, जिसकी वज़ा से जंगल बरबाद हो रहे हैं, आप हमें हमारे natural ecosystem को harm कर रहे हो, that is not good, ऐसा आपको करने की अनुमती नहीं है, लेकिन ultimate aspect is, आज की रिड़ म की बाकी सब्सारे बहुत बड़े पहाने पर प्रयास करती हैं, कि इन communities को जो primitive subsistence agriculture अपनाती है, इनको settled agriculture की तरफ बढ़ाया जाए, इनने chemical fertilizers के बारे में सिखाया जाए, इनने organic farming का नया रूप दिखाया जाए, और इने mainstream cultivated communities में लाया जाए, ताकि यह इस तरह की practices ना करें इसके इलाबा आजाती है intensive subsistence agriculture, अगर आप intensive subsistence agriculture की बात करें, तो यह mostly वहाँ पर होगा जहां पर monsoon rainfall होगा, clear? तो यह monsoon rainfall areas जहां पर भी होगे, वहाँ पर population का pressure बहुत हाई होगा, क्योंकि concentration of population इतने ही हाई होने की वज़ा से, आपके पास piece of land तो कम होगा, लेकिन आप उ इसका reason है कि इसका नाम is intensive agriculture, ठीक है? अब logically एक बात अगर हम सोचें, कि हमारे पास एक classroom है, और इसमें हमने बहुत heavy labor लगा कर कि कुछ produce करा है, तो यह मान भी लेते है हमकी production per land तो हो जाता है, लेकिन production per person तो बहुत ही काभ हुआ है, तो ultimate aspect है कि आपने जितना produce करा है, वह जब इतने लोगों में वह चीज शेयर हो जाएगी, तो फिर वह marketable बचेगी, market like बचेगी नहीं, वह तो फिर consume ही हो जाएगी, तो ultimately it is a subsistence in that way, कि आप जो भी उगाते हैं, आप खुद ही इस्तमाल कर जाते हैं, और आपके पास land holding इतनी कम है, कि आप afford ही नहीं कर सकते हैं, आप के पास पैसा ही नहीं है, कि आप आप आउसाइडर लेबर को पे करें, तो ultimately आप अपने family members को ही induce कर लेते हैं, तो in that way it is also called subsistence, कि आप अपने परिवार जनों के साथ मिलकर के खेती करते हैं, खेती के दुआरा उत्पादन होए जितने भी पदात हैं, जो भी products हैं, वो परियुक करें ही नहीं हैं, तो ultimately production बढ़ाने के एक इसको बढ़ता है कि लेवर जालो से जालो लगा दो, तो फिर इसकी वज़ाते हैं, आप बहुत बढ़े पहमाने पर intensive agriculture करते हैं, तो यह intensive agriculture areas naturally अहां पर होँगे, जहां पर भी monsoon rainfall और heavy rainfall रहता है, that central American region, that equatorial African region, और monsoon region of Africa, and India का जितना भी सारा monsoon belt है, ठीक है, तो इन areas में यह intensive subsistence agriculture होता है, तो Asia, Southeast Asia, East Asia, Central America and Eastern Africa or Central America, इन areas में यह intensive subsistence agriculture होता है, अई बाद समय में इसके बाद अगर हम बात करें, तो next आजाता है commercial agriculture, commercial agriculture क्या होता है, यह वो agriculture होता है, जिसके लिए आप activity तभी करते हैं, जब आपको बता होता कि जो भी crop up होगा रहे हैं, उसको आप sale करना चाते हैं, यह बेचने के purpose होगाया जाते हैं, खेक है, इसमें खाने का purpose नहीं रहता है, मतलब आप community sale करके उसकी money fetch करोगे, उस money से आप अपनी requirements पूर करेंगे, that's why it is a commercial, because it is for the market, यह बहुत बड़े पैमाने पर कहां पर किया जाता है, अगर आप देखे, तो पूरा का पूरा जितना भी यॉरॉप है, यह यॉरॉप को अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो यॉरॉप का जो नॉर्थ वेस्टन यॉरॉप है, इस नॉर्थ यॉरॉप में बहुत बड़े पैमाने पर commercial agriculture होता है, अगर आप Northern American continent की बात करें, उसमें से अगर आप United States of America की बात करें, तो Eastern Central United States of America जो है, यहाँ पर commercial agriculture होता है, अगर आप India की बात करें, तो एंडिया में जो गंगा का मैदान है, इसमें भी नॉर्थ नॉर्थ वेस्टन, जैसे पंजाब, हर्याना, Western UP इन एरिया में commercial agriculture बहुत बड़े पैमाने पर होता है, अगर आप चाहिना की बात करें, तो चाहिना में भी जो Eastern world है चाहिना का, यानि की मांग और रिवर का इलाका जो है, उस इलाके में जो फुर्टिवेशन होती है, that is for the commercial purpose, ultimate aspect is, कि जहां झाहिना की में जो फिर बहुत थे कह बोद्ड कि लिवर करें, यानि की में जो थे स्फ οf. यफ़ेशन आप